हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग ठीक ही होंगे। दोस्तों, मुझे क्रिकेट में शुरू से ही काफ़ी रुचि थी, जिसकी वजह से मैं खुले विचारों की थी और मैं खुलकर बात करने में अच्छा फील करती थी। मैं खेल करने के बारे में बहुत ही एडवांस रहती थी और मैं इंग्लिश मूवी देखना भी पसंद करती थी और अभी भी पसंद करती हूँ। मैं जब पहले वो मूवी देखा करती थी तो मुझे क्रिकेट के बारे में पता चला था। मैं तब से मूवी देखने लगी। मैं अभी तक इतनी इंग्लिश मूवी देख चुकी हूँ कि मैं अब अपनी कहानी लिखने का विचार करने लगी। तब मेरा भी मन हुआ कि मैं अपनी कहानी को आप लोगों तक पहुँचाऊं। तो मैं आज टाइम निकाल कर आप लोगों के सामने अपनी कहानी को लेकर आई हूँ। मैं अपनी कहानी को शुरू करने से पहले अपने बारे में बात देती हूँ। मेरा नाम नेहा है और मेरी उम्र इस टाइम तेईस साल है। मेरा रंग बहुत साफ है और मैं दिखने में बहुत सुंदर हूँ। मेरी हाइट ठीक है, जिससे मैं और भी सुंदर लगती हूँ। दोस्तों, मैं आप सभी लोगों को अपने फिगर के बारे में बता देती हूँ। मेरे ओ काफी बड़े और गोल है। मेरे गोल और बड़े होने के साथ बहुत चिकने हैं और मेरी जी ज्यादा बड़ी तो नहीं पर सुंदर बहुत है, जिसको देखकर किसी की भी नियत खराब हो जाए। मेरी शादी हो चुकी है और मेरे पति मेरी रोज ही क्रिकेट खेला करते हैं और मैं अपनी पति से बहुत खुश रहती हूँ क्योंकि उनका बल्ला लोहे के समान है। वो मेरी खेलने की इच्छा को पूरी कर देते हैं, जिससे मैं किसी और से क्रिकेट के बारे में नहीं सोचती हूँ। दोस्तों, मैं जो आज कहानी प्रस्तुत करने जा रही हूँ, ये मेरी शादी के पहले की है। मैं आप सभी लोगों से उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी कहानी पसंद आएगी और मेरी कहानी को सुनने में मज़ा तो खूब आएगा। अब मैं बिना टाइम को बर्बाद करती हुई सीधे कहानी शुरू करती हूँ। जब मैं अपने घर में रहती थी तो उस टाइम मेरे घर में मेरी मम्मी और मैं ही रहती थी। मेरे पापा काम की वजह से घर बहुत कम ही आते थे। मेरी मम्मी मुझ पर बहुत कम ही ध्यान दे पाती थी क्योंकि वो अपने काम में बहुत बिजी रहती थी। उस टाइम की बात है, मेरे घर पर एक लड़का आया हुआ था। मैं आप लोगों को उस लड़के के बारे में बता देती हूँ। उसका नाम रानू था और वो बहुत ही शर्मिला किस्म का लकड़ा था। वो दिखने में बहुत स्मार्ट था और उसकी बॉडी बहुत मस्त थी, जिसको देखकर मैं उस पर लट्टू हो गई थी। मेरे मन में उसके साथ मस्त क्रिकेट खेलने की इच्छा जाग गई थी और मैं उसे लाइन भी देती थी।
पर वो इतना शर्माता था कि मुझसे कुछ कह ही नहीं पाता था। मैं उससे कभी कभी जब मम्मी घर में नहीं होती तो उससे मजाक भी कर देती थी, पर वो मेरे हुस्न के जाल में नहीं फंसने वाला था, क्योंकि वो लकड़ा बहुत ही सीधा था। पर मैंने उसके साथ क्रिकेट खेलने की कसम खा ली थी और उसके बैट से बिना खेले मानने वाली नहीं थी। मैं उससे मजाक मजाक में उसके बैट को पकड़ लेती थी, पर वो मेरी तरफ देखकर नजरें नीचे कर लेता था। एक दिन की बात है, जब मेरी मम्मी कुछ लेने के लिए बाहर गई हुई थी। मैंने उस दिन उसे पकड़कर बेड पर गिरा लिया और उसके हाथ को पकड़कर अपनी टी शर्ट को हटाकर उसके हाथ को कमर पर रख दिया। जब मैंने उसके हाथ को पकड़कर रख दिया तो वो डर के मारे उसके शरीर में करंट सा लग गया। तब मैं समझ गई कि इसकी प्रॉब्लम इसका डर है, उसको पहले बाहर निकालती हूँ। मैंने दरवाज़ा बंद किया और उसकी होठों पर सकरने लगी। मैं उसके होठों को चूसने के साथ उसके हाथ को अपने बॉल पर रख दिया। उसने मेरे बॉल को जैसे ही हाथ में पकड़े तो उसके अंदर भी क्रिकेट खेलने की इच्छा जग गई। दोस्तों, मेरे बॉल इतने गोल और चिकने थे कि किसी का भी मन आ जाए। तब मैंने उसके बैट को ऊपर से पकड़ लिया। अब हम दोनों क्रिकेट खेलने की तैयारी में लग गए थे और हम दोनों के शरीर ने पसीना छोड़ दिया। हम दोनों क्रिकेट खेलने वाले ही थे कि मेरी मम्मी की बाहर से आवाज आई कि दरवाज़ा खोल, नेहा क्या कर रही है। दोस्तों, मैंने तुरंत अपने कपड़े सही किए और अपने मुंह को शीशे में देखकर साफ किया। फिर बाल सही करने के बाद दरवाज़ा खोला तो मम्मी ने पूछा, क्या करने लगी थी जो इतनी देर कर दी दरवाज़ा खोलने में? तो मैंने कहा, सो गई थी। फिर मम्मी रात का खाना बनाने की तैयारी करने लगी। फिर कुछ देर में खाना बनकर तैयार हो गया और घर में तीन ही लोग थे उस टाइम, तो खाना खाने के बाद लेट गए। मैं लेट कर सोच रही थी कि अब मुझे कब मौका मिलेगा जो मैं उसके साथ क्रिकेट खेलने का मजा ले पाऊंगी। दोस्तों, उसके तीन दिन बाद की बात है जब मेरी मम्मी मेरी पड़ोस की आंटी के साथ मार्केट गई थी। जब मेरी मम्मी और आंटी मार्केट जाती है तो पूरा दिन लगा देती है। मेरी मम्मी और आंटी घूम कर आती हैं। उस दिन मुझे मौका भी था और मुझे ये नहीं पता था कि मुझे मौका इतनी जल्दी मिल जाएगा। तब मैंने कहा, अब इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा क्रिकेट खेलने का। और उसके बाद दोस्तों, हम लोगों ने मस्त क्रिकेट की पांच पारियां खेली। तो दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी कृपया COMMENT में ज़रूर बताएं। और अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो video को LIKE और channel को SUBSCRIBE ज़रूर करें।